जैस्री कृष्णा राधे राधे हम जीवन में मेहनत तो बहुत करते हैं और सफलता पाने के लिए दिन राध एक कर देते हैं लेकिन इसके बाबजूत प्रगती नहीं होती लोग लगता है जैसे हमारे तरक्की से जलते हैं कई बार तो हसते खेलते परिबार को नजर लग जाती है और धन की स्थिती मजबूत जब होती है तो खुसियां रहती है लेकिन किसकी नजर लग गई कि सब कुछ समाफ अब पुजा पाठ करने के बाद भी फायदा नहीं हो पा रहा है क्या यह गुरू के कमजूर होने का कारण है आज हम आपके साथ इन तमाम रहस्यों पर से परदा हटाएंगे और विस्तार से जानेंगे नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं धर्मा सर्माग आज हम बात करेंगे हल्दी की हल्दी तो हर किसी के घर में होता है किचन की सान है हल्दी और बिना हल्दी का तो खाना भी नहीं बनता और ना है कोई सुब मंगल कारे हो सकते हैं क्योंकि हल्दी सगुन का प्रतीक माना जाता है और ऐसा सगुन जो नजर दोस से बुरी चीजों से आपकी रक्षा करता है तो हल्दी जहां खाने का स्वाद बढ़ाता है आपके स्वास्त के लिए भी बहुत लापकारी है इसकिन के लिए भी अच्छा होता है लेकिन आज हम आपको खास बाते बताएंगे जोतिस में आपकी कई परेसानियों को दूर करने का काम भी हल्दी करता है और हल्दी पीला वाला जो हल्दी है वो देव गुरू से समंद रखता है अब गुरू की कैसी भी परेसानी हो चाहे संतान समंदी हो धन समंदी मुस्किले हो पढ़ाई समंदी मुस्किले हो या फिर आपके करियर रोजगार समंद्ध मुस्किले हो वहिलाओं के विवाह के समंद्ध कोई भी तकलीफ हो तो ये हल्दी बहुत काम का होता है जोतिस के अनुसार अगर आप रोज नहाने के पणी में एक चुटकी हल्दी डाल कर नहाते हैं तो आपका बिवाह जल्दी होता है बुरी नजर के सिकार आप नहीं होते और करियर में सफलता भी मिलती है और यदि आप सुबा नहाने के बाद स्रीहरी के चर्णों में थोरा सा हल्दी लगा कर खुद के माथे पे कंट पे या फिर कलाई पे कहीं भी एक जगह तिलक करके घर से निकलते हैं तो आपके कारे बनने लगते हैं कारे सिद्धी होती है और अगर घर में जादा वास्तू दोसो तो ये हल्दी आपके घर के वास्तू दोसको भी दूर कर देता ह हल्दी वैसे अगर आप मान लेते हैं आपको किसी ने कहा है पीला पुखराच पहनने अब पीला पुखराच तो बहुत महंगा है अब ऐसे में आप पीली हल्दी की गांठ यानि साबूत हल्दी आप पीले धागे में गुरुवार की सुबर धारन करें तो ये भी पीला चोटा सा परियुक बताएंगे जो आपके कीचन का हल्दी है वहीं पर इस परियुक को करें आपका भागे भी बढ़ेगा और बर्कत भी होते ही चली जाएगी तो चोटा सा प्रियोग को करने के लिए आप ये कभी भी कर सकते हैं और किसी भी दिन कर सकते है अगर के हर परिषानी को दूर करता है लेकिन उसके पहले एक बात जान ले भूल कर भी हल दी और नमक एक साथ मत रखिएगा अब यहां पर हल्दी रख़ाया है थोरी दूरी पर नमक रखिए तो इस तरह से रखें और इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि हल्दी के डबे में ऐसा क्या रखें कि मा लक्षमी आपके घर में ही रहें और साथ ही जीवन में बरकत होती रहें वैसे तो हल्दी आपके कीचन की ही हल्दी की बात करेंगे लेकिन एक बात हमेशा याद रखेगा जो गुरुवार का दिन होता है ना चुकि गुरु का सम्मंध हल्दी से होता है तो इस दिन एक बात हमेशा याद रखे अगर आपका गुरु मजबूत हो या कमजोर हो लेकिन एक बात हमेशा याद रखेंगे जो खास कर महिलाएं है गुरुवार के दिन अपना सिर नहीं धोएंगी नहीं तो आपका गुरु कमजोर हो जाएगा और दामपत्य जीवन में बहुत परिसानी आएगी इसलिए यहां पर पती और संतान की उन्नती भी माना जाता है रुख ज अगर घर की नकात्मक उर्जाओं से आप बचना चाते हैं तो अब घर के बॉंडरी वाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दी जाए तो घर में नकात्मक उर्जा प्रवेशी नहीं कर पाता है और हर कोई स्वस्त रहता है अम मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं आप इससे आपके घर में नकात्मक सक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती अगर बिभा होने में बहुत परिसानी आ रहा हो या बैवाही जीवन में लग रहा हो जैसे अब सब खत्म होने वाला है तब नियमित रूप से भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डा पीत करेंगे वो तुलसी के पेड में ही डालिएगा हल्दी वाला जल इससे आपकी तुलसी भी हरी बरी रहेगी और भगवान सुरी की किरपास से आपका गुरू भी मजबूत हो जाएगा कई बार क्या होता है मा लक्ष्मी को परसंद करने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं लेकिन मा है कि लगता है जैसे रूट गई है क्या करेंगे तब ऐसे में आप एक प्रयोग करें लगातार कुछ दिनों तक करें आपको लाब होगा अगर आपके आसपास आम का पत्ता है गाच है तो एक पत्ता ले आईए अब एक बरतन में पानी ले लें उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहारे आप पू गंद एक तो नकातमक उर्जा को भगा देता है और दूसरा घर में खुसियां आती हैं धन बढ़ता है तो ये छोटा सा प्रयोग है लेकिन इसके फायदे आपको बहुत जल्दी मिलेंगे तो हल्दी में ऐसा माना जाता है दैबी गुन होते हैं दैबी गुन यानी ये बिल परिसानियों से बाधाओं से बचाया जा सके तो हल्दी आपके जीवन में आपको सफलता दिलाने वाला सबसे मुख्य वस्तू है अगर पेट समंदी समस्या हो खासकर जैसे आपका गुरू गडबड है पेट की बहुत परिसानी है तब आप नियमीत रूप से पास के किसी म रखा है कि अपने घर के किचन में हलदी के डब्बे में क्या डाले तो आपके जो घर में किचन में हलदी का डबा है उसमें एक तो आप सबसे पहली बात आप हल्दी के डब्बे में 5-6 साबुत लाल मिर्च रख दीजिए याद रखिए 5-6 साबुत लाल मिर्च ऐसा करने से आपके घर में अगर किसी ने कुछ किया है टोना टोटका या भी किसी भी तरह का कोई चीज तो वो एक तो आएगा नहीं आपके उपर असर ही नहीं करेगा और अगर किसी ने किया है तो वापस उसके पास जला जाएगा आप हल्दी से अराम से खाना बनाईए और छोटा-छोटा साबुत मिर्च लाल सुखा हुआ देखकर उसमें डाल दीजिएगा ये मिर्च अगर आप चाहे तो बाद में यूच कर सकते हैं खाने में कोई दिकत नहीं है लेकिन उसमें डाल कर रखे आप और आपके घर वाले सुरक्षित बने रहेंगे और मस्तलाइब जीएंगे तो ये सिंपल प्रियोग है लेकिन भगवान स्रीहरी और मा लक्ष्मी की परतीमा आपके घर में अगर है भगवान विश्णु मा लक्ष्मी या राधा कृष्ण का भी तस्वीर है तो एक छोटा सा प्रियोग कीजिए आपकी मन चाही मुराद पूरी होगी क्या करेंगे एक कागज लेने किसी भी करण का कागज उससे फरक नहीं पड़ता उसमें एक चुटकी हल्दी या पांच चुटकी हल्दी डाले पुडिया बना ले अपनी मनोकामना कहें और भगवान की तस्वीर के पिछे चिपाते हैं जब मनोकामना पूरी हो जाए तो तुलसी की मिट्टी में इसको डाल दीजिएगा हल्दी को कागज को कई फेक दीजिएगा साइट ऐसा करने से मनचाही मनोकामना पूर्ण होती है चाहे वो मनोकामना आपकी नौकरी का हो आपके बिवा का हो संतान का हो अपने मकान दुकान का हो कोई भी मनोकामना हो अतिसिग्र पूरी होती है हल्दी के प्रियोग से घर में संपन्नता आती है और हल्दी के माला से अगर आप मंद्र जब करें तो गुरू जल्दी आपका मजबूत होता है और जल्दी से उसका सुपल भी आपको मिलने लगता है दूसरा परियोग है अगर धन की बहुत मुश्किल है तो बुद्वार के दिन मा लक्षमी को चावल के साथ दाने याद रखिए चावल के साथ दाने अरपित करें और अगले दिन यानि गुरू वार के दिन इस चावल के दाने को आप एक छोटा सा डिब्बी ले ले आपके गर में छोटा से डिब्बा किसी चीज का होगा कोई भी प्लास्टिक का कांच का कोई भी है और उसमें थोरा सा हल्दी डाले और उस हल्दी में इस चावल के दाने को रख के पुजास्थान पर रख दें धन की बर्क जैसी आपने रखा बढ़ जाएगी धन आने लगा लग झाले जाएगी द responds से लगएगी बर्क जैसी प्लास्टिक